Hello everyone, welcome to online classes students. Students हम लोग अपना लेसन को कंटिन्यू कर रहे हैं और लेसन है civics book civics lesson number five और uh, जो है चैप्टर का नाम है the Judiciary. और अब हम लोग इसका आज जो हम पार्ट देख रहे हैं वो है वीडियो पार्ट नंबर फाइव। तो इससे पहले हम लोगों ने uh, जो प्रीवियस वीडियो थी वहाँ पर हमने एंड किया था पीआईएल पर कि पीआईएल क्या है, ठीक है ना। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, तो पीआईएल के बारे में हम लोगों ने एंड किया और वहाँ इससे पहले जो है हमने Judiciary के बारे में काफ़ी सारे टॉपिक डिस्कस किए थे, जैसे पीआईएल दायर करके आ, लोगों ने बिहार के अंदर आ, कुछ प्रिजनर्स को छुड़वाया, ठीक है। पीआईएल की वजह से ही जो है आ, स्कूल में बच्चों को भोजन मिल पाया, क्योंकि जो भोजन है वो हमारे जीवन का अधिकार है, ठीक है। तो ये जो है इसलिए पीआईएल दायर की गई कोर्ट के अंदर। तो ये लोग, ये टॉपिक्स हम लोग प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके थे। आज जो है हम लोग नेक्स्ट टॉपिक लेंगे और जो टॉपिक है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, देखिए, ठीक है। देखिए क्या है, for the common person access to courts to is access to justice. कहने का मतलब क्या हुआ कि एक आम आदमी जो है उसका कोर्ट तक जाना ही न्याय पाने के बराबर है, क्योंकि एक आम आदमी कोर्ट तक नहीं जा पाता क्योंकि न्याय को बहुत महँगा मांगा, माना गया है हिंदुस्तान के अंदर। तो कहते हैं कि आम आदमी का कोर्ट तक जाना, न्यायालय तक जाना ही न्याय पाने के बराबर होता है। तो क्या है, the courts exercise a crucial role in interpreting the fundamental rights of citizens, and as you saw in the above case, the courts interpreted Article 21 of the Constitution on the right to life to include the right to food. कह रहा है कि इससे पहले हमने आ, पढ़ा कि आर्टिकल 21 में जीवन के अधिकार के बारे में बताया गया है। संविधान का जो आर्टिकल नंबर 21 है उसमें जीवन के अधिकार के विषय में बताया गया हुआ है। तो आ, कोर्ट कहता है कि आ, जीवन के अधिकार में शामिल है खाने का अधिकार, क्योंकि जीवन तभी मिलेगा जब हमें भोजन मिलेगा। तो इसीलिए सरकार को ये आदेश दिया गया कि स्कूल में आप बच्चों को भोजन दीजिए, ठीक है। इसीलिए आठवीं तक के स्कूल में जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं, एट्थ क्लास तक के जो स्कूल्स हैं, वहाँ पर बच्चों को मिड डे मील दिया जाता है, जिसमें सरकार की तरफ से बच्चों को एक बार खाना ज़रूर दिया जाएगा, क्योंकि जीवन का अधिकार में, जीवन का अधिकार हमें तभी मिलेगा जब हमें भोजन मिलेगा। हमें कह तो दिया कि जिंदा रहिए, मगर खाने को कुछ नहीं मिल रहा, तो हम जिंदा कहाँ से रहेंगे? तो जीवन का अधिकार तो रहा ही नहीं। इसलिए कोर्ट के ये आदेश हुए कि जीवन के अधिकार में भोजन के अधिकार को जोड़ा जाए।
ठीक है, इसीलिए फिर सरकार को ये इम्प्लीमेंट करना पड़ा कि मिड डे मील जो है वो स्कूलों में देना कंपलसरी होगा। ठीक है, they therefore ordered the state to take take certain steps to provide food for all including the mid day meal scheme. आगे बोल रहे हैं कि इसीलिए सरकार को आदेश दिए गए कि मिड डे मील स्कीम चलाइए। ठीक है, अच्छा आगे देखिए, however there are also court judgments that people believe work against the best interest of the common person. कह रहा है हालाँकि कभी-कभी ऐसा भी हुआ है कि ये देखा गया है कि कोर्ट का जो जजमेंट है, ठीक है, वो आम इंसान के खिलाफ है, कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिला है। फॉर एग्जाम्पल एक्टिविस्ट, ठीक है, सामाजिक कार्यकर्ता को एक्टिविस्ट बोलते हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता होते हैं, ठीक है, जो समाज की भलाई के लिए काम करते हैं, एक्टिविस्ट उनको कहा जाता है। Who work on issue concerning the right to shelter and housing for the poor believe that the recent judgments on evictions are a far cry from earlier judgments. कह रहा है कि एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा है कि एक्टिविस्ट हैं जिन्होंने एक मुद्दा उठाया कोर्ट के अंदर, ठीक है, जिसमें कोर्ट ने आ, लोगों के बेदखली, एविक्शंस, एविक्शंस का मतलब होता है बेदखल, उनको बेदखल कर देना, अपने घरों से बेदखल कर देना का मुद्दा था। गरीब लोगों को को घरों से बेदखल कर देने का मुद्दा कोर्ट के अंदर उठाया, ठीक है, एक एक्टिविस्ट ने, क्योंकि कोर्ट ने झुग्गी झोपड़ियां हटाने के आदेश दे दिए थे, ठीक है, तो फिर एक एक्टिविस्ट ने दोबारा इस मुद्दे को उठाया क्योंकि ये कोर्ट का गलत आदेश था, ठीक है, ये चीज़ है, ऐसा मानना लोगों का था। अब लोगों के मानने के अनुसार ही फिर कोर्ट को भी अपने फैसले बदलने पड़ते हैं, क्योंकि हमारे देश में जनता के जनता की बात मानी जाती है। तो यदि कोई फैसला गलत होता है तो उस पर पुनर्विचार किया जाता है। तो क्या होता है कि while recent judgments tend to view the slum dwellers as a encroacher in the city, earlier judgments, ठीक है, like the 1985 Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation had tried to protect the livelihoods of slum dwellers. देखिए यहाँ पर एक तो दो चार वर्ड्स आ रहे हैं कि कोर्ट ने क्या फैसला दिया। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, पहले तो पूरी बात कर लेते हैं। कोर्ट ने फैसला दिया कि जो स्लम स्लम ड्वेलर्स होते हैं, स्लम ड्वेलर्स स्लम ड्वेलर्स यानी कि झुग्गी झोपड़ियाँ, तो झुग्गी झोपड़ियों में जो रहने वाले लोग हैं वो एनक्रोचर्स हैं, एनक्रोचर्स। एनक्रोचर्स का मतलब होता है कब्जा करने वाले, उन्होंने शहरों पर कब्जा कर लिया है, ऐसा माना गया कोर्ट के आदेश के अनुसार। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि भाई इनको हटाइए, ठीक है, इनको हटाइए। तो अब हुआ ये कि ये जो फैसला है एक्चुअली में 1985 में भी एक मुद्दा हुआ था जो कि ओल्गा टेलिस और वर्सेस बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, इनके बीच में मुकदमा था। तो जिस मुकदमे के बिल्कुल विपरीत फैसला दिया गया, ये मुकदमे में तो फैसला दिया गया था कि भाई जीवन का अधिकार है, जो 1985 में Olga Tellis versus Bombay municipal corporation का मुकदमा था, इसके बिल्कुल विपरीत फैसला सुनाया गया, रिसेंट फैसला है, अभी का फैसला है। तो कई बार फैसले गलत भी होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो अब क्या है कि अब कुछ एक्टिविस्ट हैं जो ये आवाज़ को उठा रहे हैं कि भाई ये तो बिल्कुल विपरीत है। आ, आ, ओल्गा टेलिस वाले मुकदमे में तो कोर्ट ने कहा कि सबको जीवन का अधिकार है, और अब कोर्ट कह रहे हैं कि झुग्गी झोपड़ियों को हटाइए। तो अगर झुग्गी झोपड़ी को हटा दिया जाएगा तो जीवन का अधिकार रहा ही कहाँ गया, ठीक है। यानी कि जीवन रहेगा ही कहाँ जब उसको रहने के लिए जगह ही नहीं देंगे। जैसे जैसे कहा गया कि जीवन का अधिकार है, तो जीवन के अधिकार में खाने को जोड़ दिया गया, क्योंकि अगर खाना नहीं होगा तो जीवन कहाँ से। तो ऐसे ही जब तक रहेगा नहीं, जब तक उसके सर पे छत नहीं होगी तो जीवन कहाँ से। तो इसलिए ये फैसला भी कोर्ट का जो है इसको विपरीत करने की कोशिश की जा रही है। कुछ एक्टिविस्ट हैं जो इस बात को विरोध कर रहे हैं, ठीक है, कोर्ट के इस फैसले को विरोध फैला रहे हैं, विरोध कर रहे हैं इस बात को, ठीक है। अच्छा, और इस पर फिर पुनः विचार हो रहा है, समझ रहे हैं आप बात को, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया पहले हमने प्रीवियस वीडियोस में देखा कि भोजन को आर्टिकल 21, आर्टिकल 21 जो कहता है कि सबको जीवन का अधिकार है, तो कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में ये फिर बहस हुई और ये कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि भाई अगर जीवन का अधिकार है तो फिर जीवन का अधिकार तो भोजन से है ना, तो भोजन मिलना चाहिए, तो इसीलिए स्कूलों में भोजन दिया जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, अब ऐसे ही ऐसे ही एक और फैसला आया कि जिसमें कोर्ट ने कहा कि झुग्गी झोपड़ियां हटाइए, ठीक है। अच्छा, तो अब एक्टिविस्ट फिर दोबारा इस बात को उठा रहे हैं कि यदि लोगों के सर से सर ही छत ही हट जाएगी तो लोगों को जीवन ही कहाँ रहेगा, फिर जीवन का अधिकार रहा ही कहाँ। फिर आर्टिकल 21 का तो ये तो विरुद्ध हो गया। आर्टिकल 21 कहता है कि जीवन दीजिए, ठीक है, जो हमारे संविधान में लिखा है, और सबको जीवन जीने का अधिकार है, और आप सरकार उनसे जो है उनकी छतें छीन रही है, ठीक है, झुग्गी झोपड़ी वालों को हटा रही है, तो जीवन का अधिकार कहाँ रह गया। तो इसलिए कुछ एक्टिविस्ट कोर्ट के इस फैसले को गलत ठहरा रहे हैं और कोर्ट के कोर्ट का पुराना फैसला जो कि Olga Tellis versus Bombay municipal corporation हुआ था, जिसमें कि कोर्ट ने जीवन का अधिकार का हवाला देते हुए रहने का रहने की छूट दे दी थी, तो इस आ, फैसले को को कह रहे हैं कि भाई आपने ये भी तो फैसला दिया था, तो जब आपने ये फैसला दिया था तो क्या सोच के दिया, या तो आप यहाँ भी फैसला ना देते, तो आपने जब यहाँ फैसला दिया तो अब झुग्गी झोपड़ियाँ हटाने का फैसला क्यों दे रहे हो, बात यह है। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो कई बार कोर्ट के जो जजमेंट्स होते हैं वो आ, आ, कई बार ऐसे भी होते हैं जो जनता के फैसलों के विरुद्ध होते हैं, यानी जनता को वो फैसले पसंद नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए भी दोबारा से लोग, इसीलिए पीआईएल का जो ऑप्शन रखा गया, ठीक है, कि यदि ऐसा लगता है आपको तो आप पीआईएल दायर कर सकते हैं। आगे देखिए, the sweep of the right to life conferred by Article 21 is wide and far reaching. Life means something more than mere animal existence. It does not mean merely uh, that life cannot be uh, extinguished or taken away as, for example, by the imposition and execution of the death sentence, except according to procedure established by law. That is but one aspect of the right to life. An equally important uh, facet of that right is the right to livelihood, because no person can live without the without the means of living. That is the means of livelihood. यहाँ पर कहने का मतलब क्या है? यहाँ पर कहना चाह रहे हैं कि अगर लोगों से उनकी छत छीन ली जाएगी, अब वो फुटपाथ पर और झुग्गी झोपड़ियों पर रह करके काम करते हैं, वहाँ पर उनका रोजगार है, ठीक है। एक्टिविस्ट इस बात का हवाला दे रहे हैं, ठीक है, ये बात कह रहे हैं कि वहाँ पर उनका रोजगार है। आपने कहा, संविधान कहता है कि, संविधान का आर्टिकल 21 कहता है कि सबको जीने का अधिकार है। कोर्ट कहता है कि झुग्गी झोपड़ियां हटाइए। तो एक्टिविस्ट क्या कह रहे हैं, कहते हैं, यानी सामाजिक कार्यकर्ता कहते हैं कि अगर सबको जीने का अधिकार है और आप उनकी झुग्गी झोपड़ियां हटाओगे तो वहां से उनका रोजगार हट जाएगा, और जब रोजगार हट जाएगा तो उनकी रोजी रोटी बंद हो जाएगी। जब रोजी रोटी बंद हो जाएगी तो उनको जीवन का अधिकार ही कहाँ रह गया? आप समझ रहे हैं? तो उनको तो जीवन का अधिकार रहा ही नहीं। इसीलिए एक्टिविस्ट जो हैं वो इस बात को उठा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, that the eviction, eviction का क्या मतलब बताया था मैंने आपको? बेदखली करना, ठीक है। अच्छा, that the eviction of a person from a pavement, pavement का मतलब होता है फुटपाथ, पेवमेंट माने फुटपाथ, और स्लम, स्लम माने झुग्गी झोपड़ियां, ठीक है। अच्छा, जो मलिन बस्तियां जिसे बोलते हैं ना, उसे बोलते हैं स्लम। पेवमेंट और slum will inevitably lead to the Deprivation, deprivation का मतलब होता है हानि, हानि, नुकसान, of his means of livelihood is a proposition which does not have to be established in each individual case. In the uh, present case, that facts constituting empirical evidence justify the conclusion that the, uh, petitioners live in slums and on pavements because they have a small job to nurse in the city and for them there is nowhere else to live. कहने का यहाँ पर क्या मतलब है? कह रहा है कि यदि जो एक्टिविस्ट हैं वो ये कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि यदि आ, अब हम उन्हें फुटपाथ से या स्लम से, झुग्गी झोपड़ियों से अलग कर देंगे, बेदखल कर देंगे, तो उनकी रोजी रोटी चली जाएगी। और अगर उनकी रोजी रोटी चली जाएगी तो उनको जीने का अधिकार ही कहाँ मिला, ठीक है, उनकी रोजगार छिन जाएगा। वो बहुत छोटे रोजगार करते हैं जो कि झुग्गी झोपड़ियों में रह के करते हैं, वहाँ पे उनके छोटे-छोटे रोजगार चलते हैं। आपने उनका झुग्गी झोपड़ी हटाई, उनका रोजगार हट गया, रोजगार हट गया तो वो जिंदा कैसे रहेंगे, उनको जीने का अधिकार ही कहाँ मिला। तो आर्टिकल 21 का मतलब ही कोई नहीं बनता फिर। तो एक्टिविस्ट का ये कहना है। आगे बात समझ में, जबकि कोर्ट का कहना क्या है, कोर्ट के आदेश क्या है कि झुग्गी झोपड़ियां हटाइए, ठीक है। तो इसीलिए एक्टिविस्ट जो है कोर्ट के आदेश का को विरोध कर रहे हैं। They choose a pavement और a slum in the vicinity. Vicinity का मतलब होता है आसपास, विसिनिटी वर्ड का मतलब क्या होता है, आसपास की जगह, यानी कि, अ, जो लोग स्लम में रहते हैं वो अपने आसपास के इलाकों में काम करते हैं, ठीक है। Vicinity of their place of work and to lose the pavement और the slum is to lose the job. कह रहे हैं कि वो अपने झुग्गी झोपड़ी वाले अपने आसपास के इलाकों में ही काम करते हैं या वहीं रह के काम करते हैं। अगर वो अपनी जो, अ, झुग्गी झोपड़ियाँ छोड़ देंगे या अपना, अ, पेवमेंट, पेवमेंट का मतलब फुटपाथ को छोड़ देंगे, तो वो अपनी जॉब छोड़ देंगे, ठीक है, उनकी जॉब चली जाएगी। The conclusion therefore is that the eviction of the petitioners will lead to deprivations of their livelihood and consequently to the deprivations of the life. अच्छा, और उन्होंने हवाला दिया है, यानी कहने का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि निष्कर्ष ये निकलता है बात का, उनका कहना ये है एक्टिविस्ट का कोर्ट में कि अगर आपने उनको यहाँ से हटाया तो उनका रोजगार चला जाएगा और उनका जीवन चला जाएगा, जिसकी वजह से उनका जीवन चला जाएगा। और वो हवाला दे रहे हैं Olga Tellis versus Bombay municipal corporation का, जो कि 1985 में फैसला आया था। तो देखिए कई बार ऐसा भी होता है, मैं आपको बताता हूँ, देखिए आज के टाइम में, ठीक है, आ, जैसे अभी हमारे देश की परिस्थितियाँ क्या है, ठीक है, अब ये पूरी दुनिया में इस बात का एक मजाक बनता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा स्लम दुनिया के सबसे फेमस शहर बॉम्बे में है, यानी मुंबई में है। स्लम माने झुग्गी झोपड़ियाँ। तो दुनिया की सबसे बड़ा झुग्गी झोपड़ियाँ यानी कि दुनिया के सबसे गरीब, क्योंकि झुग्गी झोपड़ी में कौन लोग रहते हैं? गरीब लोग, जो मलिन लोग हैं, बहुत ज़्यादा गरीब हैं, ठीक है, दीनहीन है या जिनके पास रहने की जगह नहीं है, तो वो लोग वहाँ रहते हैं। तो, तो ये भी होता है कई बार, क्योंकि समय के साथ परिस्थितियाँ बदलती हैं। जब 1985 में ये फैसला दिया होगा Olga Tellis versus Bombay municipal के लिए, तब उसको रहना सही ठहराया गया, ठीक है, क्योंकि उस समय पे रहने की जगह रही होगी, इतनी ज़्यादा झुग्गी झोपड़ियाँ नहीं रही होंगी, तो शायद कोर्ट ने जो सोचा होगा, सोच करके फैसला सही सुनाया होगा। कोर्ट ने जो सोचा होगा, देखिए न्यायालय के आगे तो हम कुछ नहीं बोल सकते, ठीक है। अच्छा, बट आज की परिस्थितियों के अनुसार हो सकता है कि झुग्गी झोपड़ियों को हटाना मजबूरी हो, ठीक है। और भाई देखिए ये तो कोर्ट का फैसला है और बाकी तो सही परिस्थितियाँ क्या है इस बारे में तो हम यहाँ से बैठे-बैठे कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि आ, क्या कंडीशंस हैं, ठीक है, किस वजह से कोर्ट ये फैसला दे रहा है वो तो कोर्ट ही जाने, ठीक है। बाकी एक्टिविस्ट इस बात का विरोध कर रहे हैं, ठीक है, ये बात है। अच्छा, तो यहाँ ये मुकदमा डला हुआ है, आप कह रहे हैं कि आप इस बात को जाके फाइंड आउट कर सकते हैं, मुकदमे को जो एक्टिविस्ट ने मुकदमा डाला हुआ है। देखिए क्या है, find out about the street vendors, street vendor यानी गलियों में सामान बेचने वाले जो कि झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं। Protection of livelihood and regulation of street vending act 2014, ठीक है, इस, इस के तहत कि हम जो है, जो है क्या बोलते हैं, लिव, हमें जीने का अधिकार है और हमें भी गलियों में सामान बेचने का अधिकार है, इसके लिए एक्ट 2014 बनाया गया है, ठीक है। अच्छा जी, और उसके बाद क्या कहते हैं, देखिए यहाँ पर एक अनदर इशू है, ठीक है, another issue that affects the common person access to justice is the inordinate, inordinately long number of years that courts take to hear a case. The phrase justice delayed is justice denied, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेज है, यानी इंपॉर्टेंट लाइन है, justice delayed is justice denied, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक और मुद्दे की बात कर रहा है, यहाँ पे एक और किस्सा उठाता है। किस्सा क्या उठा रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि कई बार ऐसा भी देखने को मिला है कि बहुत लंबे समय बाद लोगों को न्याय मिला, यानी कि न्याय मिलने में लोगों को बहुत देरी हो गई। तो इसीलिए ये स्लोगन दिया गया आम लोगों द्वारा कि यदि न्याय मिलने में देरी होती है, न्याय समय पर नहीं मिलता, तो इसका मतलब ये हुआ कि न्याय ही नहीं मिला।
ठीक है, आ, कई बार बहुत सारे केसेस ऐसे हो जाते हैं जिनमें बहुत बहुत साल लग जाते हैं न्याय को पाने में। तो यदि उनको बहुत साल बाद जाके न्याय मिला तो वो ना न्याय न्याय मिलने के बराबर ही है, क्योंकि उनकी तो उम्र ही निकल गई, उनकी तो आपने उम्र ही निकाल दी, ठीक है ना। तो उनको तो न्याय मिलना नहीं मिलना एक ही बराबर है। अगर समय पे न्याय नहीं मिला तो उस न्याय का कोई फायदा नहीं है। इसलिए ये स्लोगन दिया गया कि justice delayed is justice denied, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है, हाँ जी। अच्छा, is often used to characterize this extended time period that courts take. ये लाइन इसलिए दी गई है क्योंकि न्याय में लोगों को बहुत देर लग जाती है, न्याय पाने वाले लोग मर जाते हैं। अभी एक रिसेंटली न्यूज़ आई थी जिसमें पता चला कि एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक महिला ने रेप के केस को दर्ज कराया। जब मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और जब सुप्रीम कोर्ट में उसकी सुनवाई की बारी आई, सिर्फ सुनवाई की, यानी केस को उठाना था, सिर्फ सुनवाई करनी थी, न्याय नहीं देना था, तो जब सुनवाई की बारी आई तो उसे मरे हुए भी पाँच साल हो चुके थे। ठीक है, आप समझ सकते हैं कि कितने साल पहले उसके साथ अत्याचार हुआ, जिसके लिए वो मुकदमा लड़ती रही, लड़ती रही, लड़ती रही, उसने शायद अपनी सारी उम्र बिता दी। और जब सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमा सिर्फ सुनने के लिए उठाया कि उसकी बारी आई, तो तब तक उसे मरे हुए भी कई साल हो चुके थे। तो आप समझ सकते हैं कि न्याय देर से मिलना भी न्याय ना मिलने के बराबर होता है। ये हुई बात, ठीक है, पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो कि एक लूज पॉइंट आप कह सकते हैं हमारे सिस्टम का, ठीक है, ये एक लूज पॉइंट है। हालांकि इस लूज पॉइंट को थोड़ा क्लियर करने के लिए यहाँ पर बताता है, देखिए यहाँ पर क्या दे रहा है, नंबर ऑफ जजेस इन इंडिया। यहाँ पर देखिए कोर्ट की जजेस दे रखे हैं, यहाँ पर कुछ वैकेंसीज बताई हुई हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर थर्टी फोर वैकेंसीज हैं, सॉरी सॉरी ये हाई कोर्ट का है, ठीक है, हाई कोर्ट के अंदर थर्टी फोर वैकेंसीज हैं और थर्टी फोर वैकेंसीज की थर्टी फोर वैकेंसीज फिल हैं। नहीं sorry supreme court, sorry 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 supreme court में थर्टी फोर वैकेंसीज हैं, थर्टी फोर वैकेंसीज फिल हैं। और हाई कोर्ट के अंदर वन जीरो सेवन नाइन, जिसमें से सिर्फ सिक्स फिफ्टी फाइव फिल हैं, फोर ट्वेंटी फोर अभी तक खाली पड़ी हुई हैं। और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर या सब ऑर्डिनेटेड कोर्ट्स जो होते हैं उनके अंदर twenty two thousand six hundred forty four आपका सीट्स हैं जजेस की, जिसमें से सत्रह हज़ार पाँच सौ नौ सीट्स भरी हुई हैं, पाँच हज़ार एक सौ पैंतीस सीटें वैकेंट हैं। ये डाटा दिया गया है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर थर्टी फोर सीट्स हैं, थर्टी फोर के थर्टी फोर फिल हैं। हाई कोर्ट के अंदर एक हज़ार उनासी सीट्स हैं, जिसमें से 655 सीट्स फिल हो रखी हैं, 424 खाली पड़ी हुई हैं। और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में बाईस हज़ार छः सौ चौवालीस, जिसमें से सिर्फ 17,509 सीटें भरी हुई हैं, यानी कि इतने जजेस अवेलेबल हैं, 5,135 जजेस की कमी है। अभी एक डाटा भी देने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर, समझ रहे हैं आप, ये डाटा क्यों दे रहा है, ये क्यों बताने की कोशिश कर रहा है? ये डाटा इसलिए बताने की कोशिश कर रहा है क्योंकि हमारे देश के अंदर ये भी एक दुर्भाग्य है कि जजेस की सीटें खाली पड़ी हुई हैं, ठीक है। अच्छा, तो जब जजेस की सीटें खाली पड़ी हुई हैं तो जब जजेस नहीं होंगे तो जो रिमेनिंग जजेस होंगे उनके ऊपर बर्डन आएगा, ठीक है। यानी ये तो वही बात हुई कि आ, हमारे देश के अंदर मान लेते हैं जो रेल चल रही हैं, ट्रेनें चल रही हैं, उन ट्रेनों की में मान लेते हैं अगर 10 डिब्बों की ट्रेन है और 10 डिब्बों की ट्रेन में उदाहरण मान लेते हैं फॉर एग्जांपल 1000 यात्री बैठने की कैपेसिटी है। आ, अब यात्री हो गए 1 लाख, एक का एक बहुत बढ़ गया है, यात्री बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं क्योंकि पॉपुलेशन पर हमारी कंट्री ने ध्यान नहीं दिया, ठीक है, तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो जिसकी वजह से हुआ ये कि मैं आपको एग्जांपल देके समझा रहा हूँ कि एक एग्जांपल तो हो रहा क्या है कि अब कैपेसिटी तो आपके पास बिठाने की है सिर्फ आ, हजार यात्री, ठीक है, ट्रेन आप 10 डिब्बों की चला रहे हो, पैसेंजर बैठने वाले हैं आपके पास लाख, तो अब उन डिब्बों के अंदर क्या होगा आप बताइए, ठूसम ठूस लोग भर के जाएंगे, ऐसा होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल सेम पोजीशन कोर्ट्स की है, ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ एक है कंट्री में जिसमें 34 जजेस हैं और लाखों की संख्या में लोगों के केस हैं, जिसमें से सिर्फ हजारों की संख्या में सुनवाई हो पाएगी क्योंकि सिर्फ 34 जजेस ने सुनना है। आप सुन के देखिए, सोच के देखिए कि कब नंबर आएगा लोगों का, ठीक है। तो ये कुछ सिस्टम की मैं कहूँगा कमी भी है, ठीक है। ये डाटा 1 नवंबर 2019 का है, ठीक है। अच्छा, और इस पर भी आ, हम सबको मिल कर के जो है ए, करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ इस तरीके की व्यवस्था करनी पड़ेगी ताकि ये सुधार हो सके, क्योंकि अगर न्याय समय पर नहीं मिलता तो न्याय ना मिलने के बराबर ही है। किसी व्यक्ति के साथ कोई अत्याचार हुआ है और उस व्यक्ति को यदि समय पर न्याय नहीं मिला, आपको मैं एक और एग्जांपल दूंगा, आगे आप पढ़ेंगे भी कि जब उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में जब अप्रॉक्सीमेट 84 के आसपास की बात है ये, मुझे एग्जैक्टली ईयर अभी याद नहीं आ रहा, तो इन एटीज़ की, सन एटीज़ की ही फिगर है ये। तो इसमें क्या हुआ था, भोपाल गैस त्रासदी हुई, ठीक है।
तो जो लोग वहाँ मर गए उनको जीवन तो दोबारा नहीं दिया जा सकता था। जिसकी गलतियों से ये हुआ, चाहे किसी की भी गलती थी, उनको जीवन दोबारा नहीं मिल सकता था। मगर इसके लिए बहुत लंबी कानूनी प्रक्रिया करी गई। अब जाकर के उनको जब अब 2000 समथिंग कुछ ईयर में आकर के, ठीक है, 2015 या 14-15 में ऐसे कुछ ईयर में आकर के हुआ है, एग्जैक्टली फिगर मुझे याद नहीं, बस सन 2000 के बाद और 2020 से पहले की फिगर है वो एग्जैक्ट, आप सर्च करिएगा आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप सोचिए, इमेजिन करिए कि कब की बात है, यानी 30-35 साल लग गए। सोचिए 30-35 साल बाद जा कर के वो जो विक्टिम्स थे, जो बेचारे वहाँ पे जिन्होंने परिवार वालों ने अपनी, अपने आप को वहाँ जान गंवा दी थी, क्योंकि वहाँ से मिथाइल आइसोसाइनाइड MIC नाम की जहरीली गैस रिलीज़ हो गई थी, जो कि रात को सोते सोते लोग मर गए थे, ठीक है, भोपाल गैस त्रासदी में। उनके परिवार वालों को अब जाके न्याय मिला, उसमें से कुछ पूंजी मिली है, सिर्फ खाली थोड़ा सा पैसा मिला, ठीक है। आज के समय में जो पैसा मिला है वो पैसा वो भी इनसफिशिएंट है। अगर उस टाइम में वो पैसा मिलता, मान लेते हैं अगर उनको आज तीस हजार रुपये भी दिए गए हैं फॉर एग्जाम्पल, तो यदि वो सन 1980 में उनको तीस हजार मिलते तो शायद उस तीस हजार रुपये की बहुत बड़ी वैल्यू होती, शायद वो कुछ अच्छा कर सकते थे, नई जगह जाके अपना घर बसा सकते थे, ठीक है, कहीं नई जगह जमीन ले सकते थे, नया रोजगार। आज के समय में तीस हजार रुपये में कहाँ रोजगार करेंगे, ठीक है। तो ये हुआ ना लेट जस्टिस डिले का, तो वो तो तीस हजार रुपये को वैल्यू ही नहीं रही अब आज की तारीख में, ठीक है। तो ये यानी कि justice delayed is justice denied, इसीलिए स्लोगन दिया गया। आ गया समझ में आपको बात? अब यहां पर थोड़ी सी स्थिति को क्लियर करने की कोशिश करता है कि ये क्यों होता है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जस्टिस यानी जजेस की कमी है। यहां पर एक और एग्जांपल देखिए, समझा रहा है कि the above photo shows the family members of the sum of the 43 Muslims of Hashimpura Meerut killed on 22nd May 1987. These families fought for justice for over 31 years. Due to long delay in the commencement of the trial. Commencement शब्द का मतलब क्या होता है? आरंभ करना। कमेंसमेंट का मतलब आरंभ करना, और ट्रायल का मतलब क्या होता है? सुनवाई। The Supreme Court in September 2002, यानी कि uh, 1987 में उनके साथ ये घटना घटी, 2002 में जाके सुनवाई शुरू हुई, समझिए आप, ठीक है। अच्छा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनका केस ट्रांसफर कर दिया स्टेट गवर्नमेंट से हटा के, उसको स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश से हटा करके केस को दिल्ली में ट्रांसफर कर दिया गया, दिल्ली हाई कोर्ट को दे दिया गया। इन नाइनटीन Provincial Armed Constabulary PAC, ठीक है। अच्छा, ये, ये एक पुलिस फोर्स का नाम होता है, ठीक है ना। हाँ जी, इसमें 19 पीएसी के जो जवान थे उनको सजा सुनाई गई थी। मैं आपको बताता हूं इसकी स्टोरी क्या थी। Faced criminal prosecution for alleged murder and other offences by 2007. Only 3 prosecutions witness had been examined, यानी कि 2007 तक तो सिर्फ 3 ही तथ्य सामने आ पाए थे। यानी 1900 कौन से सन की बात है, 1987 की बात है। 1987 में परिवार के लोग मरे, 43 लोग मर गए। सन 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने उस केस को सिर्फ उठाया, सुनवाई के लिए कोशिश करी, और फिर 2007 तक केस चलता रहा और ज़्यादा आगे बढ़ा। अच्छा, और फिर 2007 में जाकर के सिर्फ 3 गवाह आ पाए, ठीक है। अब आप सोचिए, इमेजिन करिए, इतने साल हो चुके हैं, तो क्या गवाह भी जिंदा रहे होंगे? हो सकता है कोई बुढ़ा, कोई बुजुर्ग व्यक्ति रहा हो और उस बुजुर्ग व्यक्ति ने, कोई बूढ़े व्यक्ति ने वहाँ पर कोई विटनेस वो रहा हो, मान लेते हैं, और उसने वो गवाह था उस बात का कि हाँ भाई हमारे सामने मर्डर हुआ है, तो इतने 30-35 सालों में तो वो बुजुर्ग व्यक्ति जो गवाह था वो मर चुका होगा, मे बी ऐसा हुआ हो। तो अगर इतनी लेट करेंगे, सोचिए, तो कहाँ से लोगों को न्याय का मतलब ही क्या रहता है? न्याय का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। Finally the Delhi High Court convicted the accused. Accused का मतलब होता है अपराधी, अपराध ठहराना, अपराधी ठहराना। एक्यूज्ड का मतलब क्या होता है? अपराधी, ठीक है। अच्छा, accused persons on thirty first October 2018, यानी कि 2018 में 31 अक्टूबर 2018 में 19 पीएसी, पीएसी पुलिस फोर्स होता है, एक डिपार्टमेंट होता है, ठीक है। अच्छा, ये एक आर्म फोर्सेस होती है पुलिस की, जो कि स्पेशल फोर्सेस होती हैं, जब कभी खास क्रिटिकल कंडीशंस होती हैं तब बुलाया जाता है। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि हुआ ये था कि उस दौरान में बाबरी मस्जिद का मुकदमा चल रहा था, बाबरी मस्जिद को लेकर के दंगे चल रहे थे, तो बार-बार मेरठ में हिंदू मुस्लिम दंगे हो रहे थे और पुलिस बार-बार कर्फ्यू लगा रही थी। तो कुछ मुस्लिम जो लोग थे, बच्चे थे, उन लोगों ने उस दौरान में एक समूह में पूजा करने की कोशिश करी, यानी प्रेयर करने की कोशिश करी, जबकि जबकि आदेश ये रहा होगा कि भाई आपने ऐसा नहीं करना। तो हुआ ये कि उस केसेस में आर्मी, आर्मी नहीं, पीएससी, पीएससी यानी कि special type of police force, not army, ठीक है। अच्छा, तो उन्होंने उनकी एक बटालियन होती है, उसमें कई सारे पुलिस मैन होते हैं, उन्होंने गोलियाँ चला दी, जिस गोलियों के चलने की वजह से 43 लोग उस ग्रुप के अंदर जो कि वहाँ प्रेयर कर रहे थे या फिर वहाँ पहुँचे हुए थे। अब ये तो कोर्ट के अंदर कहा गया कि वो वहाँ प्रेयर करने आए थे, ठीक है, जबकि कई बार ऐसा होता है, जैसे आजकल आप देख लीजिए, मान लेते हैं अब इन दिनों सरकार के आदेश है कि मास्क पहनना है, अब लोग नहीं पहनते, ठीक है, उसका उल्लंघन करते। अच्छा, तो कई बार पुलिस को स्ट्रिक्ट एक्शन भी लेना पड़ता है, तो उस समय की परिस्थितियों के अनुसार अब वो क्या कंडीशंस बनी होंगी, ठीक है, उन कंडीशंस के अनुसार, ठीक है, उन लोगों को उस समय पर जो उनके हायर अथॉरिटी ऑफिसर्स रहे होंगे, ठीक है, उन लोगों ने गोलियाँ चलाने के लिए आदेश दिया ताकि दंगे को भड़कने से रोका जा सके। तो उस गोलियों में 43 पीपल्स किल्ड हो गए, मर गए, ठीक है। अच्छा, तो अब उनकी फैमिलीज ने फिर पुलिस के अगेंस्ट इस मुकदमे को डाला, ठीक है। तब जाकर के सन 2018 में 19 पुलिस अधिकारियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई, ठीक है। अच्छा, अब आप देखिए 30-35 साल बाद जाके उनको न्याय मिला। हालाँकि ये हाई कोर्ट ने सुनाया है, वो लोग आगे सुप्रीम कोर्ट भी गए होंगे, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट से आगे फैसला होगा, सुप्रीम कोर्ट फाइनल जजमेंट देगा कि हुआ क्या था, ठीक है। अच्छा, कई बार कई बार ऐसा भी होता है, परिस्थितियाँ इस तरीके की होती हैं कि उन पे जजमेंट तुरंत दे पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि अब उस समय पर मैं आपको बता रहा हूँ कि बाबरी मस्जिद के दंगे छिड़े हुए थे, ठीक है, और हिंदू मुसलमानों के झगड़े होने की आकांक्षाएँ थीं, तो शायद बार बार कर्फ्यू की सिचुएशन बन रही थी, बार बार उन इलाकों में कर्फ्यू लगाया जा रहा था, तो शायद पुलिस ने भी ये सोचा हो कि ये लोग दंगा करने आए, तो उन्होंने भी शायद बिना देखे सोचे समझे गोलियाँ चला दी, जिसमें कि हो सकता है बेगुनाह लोग मारे गए। और ये भी हो सकता था कि वो लोग दंगे की मंशा से थे, ये भी हो सकता है। हालाँकि कोर्ट ने तो जो सोच समझ के फैसला सुनाया होगा, तो कोर्ट ने उसको फैसला दिया और कोर्ट ने बोला कि नहीं भाई, आप लोग पुलिस फोर्स गिल्टी था, ठीक है। तो जब पुलिस फोर्स गिल्टी थी तो फिर उन 19 पुलिस मैन्स को जिन्होंने गोलियाँ चलाई थी, ठीक है, उन लोगों को सजा सुनाई गई और अब उनको उम्र कैद की सजा दे दी गई है। सन 2018 में, 31 अक्टूबर 2018 में ये फैसला आया है, जो कि दिल्ली हाई कोर्ट ने दिया है। अभी भी अभी भी वैसे लीगल तौर पर जो वो 19 लोग हैं उनके पास सुप्रीम कोर्ट जाने की पूरी छूट है, वो आगे सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ है। तो ये स्टोरी इसलिए बताई गई कि जो जजमेंट होता है उसमें बहुत डिले भी हो जाती है जजमेंट होने में, कई कई बार हमारे पास सबूतों का अभाव नहीं होता, सबूतों का अभाव हो जाता है, सॉरी, तो उसमें क्या होता है कि जब सबूत नहीं मिल पाते तो जजमेंट जो है वो प्रॉपर नहीं हो पाता, उसमें पता नहीं चल पाएगा कि गलती किसकी है, ठीक है। और कई बार डिले होने की वजह से जो अगर उसके अंदर कोई गवाह है, ठीक है, कोई विटनेस है तो वो विटनेस भी तो हो सकता है इतने लंबे समय के अंदर विटनेस ही मर गया हो। क्या पता आ, कोई बताने वाला व्यक्ति मौजूद हो कि हाँ भाई गलती पुलिस की थी, ठीक है, और इतने लंबे समय बाद कहाँ से विटनेस आएगा? 2007 में तो विटनेस को बुलाए गए, ठीक है, इतने लंबे समय बाद 1987 के बाद 2007 कितना लंबे समय बीत गया, ठीक है, तो ये चीज़ है, ठीक है, तो justice delayed is justice denied, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक सफाई देता है, सफाई देता है कि discuss the impact of the shortage of जजेस on the delivery of justice to the litigants. यहाँ पर जजेस के शॉर्टेज होना एक जो है डिले, जस्टिस के डिले होने का कारण बन रहा है, ठीक है। जैसे कि पहले एक फैक्ट बताया गया कि इतने इतने जजेस की सीट वेकेंट है, ठीक है, ये चीज़ है। उसमें भी, उसमें भी कई बार क्या होता है, जैसे जजेस हैं, जजेस कई बार वेकेशंस पर गए हुए होते हैं, कुछ जजेस छुट्टी पर हैं, कोई व्यक्ति बीमार भी होगा तो जजेस बीमार भी हो सकते हैं, तो कई बार क्या होता है वो जजेस भी, उससे भी कम संख्या हो जाएगी जजेस की, कुछ तो सीटें पहले ही खाली है और कुछ और आ, भाई व्यक्ति है, इंसान है, तो इंसान को बीमारी भी है, उनकी समस्याएं भी होती हैं, तो हो सकता है वो भी छुट्टी पर हो तो और ज़्यादा डिले हो जाता है, ठीक है। तो ये भी एक सिस्टम की मैं कहूँगा कमी है, इसमें हमें सुधार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। और स्टूडेंट्स मैं तो यही कहूँगा कि आप अच्छे से पढ़िए, अच्छे से पढ़ेंगे तो आ, क्योंकि इसका एग्ज़ाम भी एक टफ एग्ज़ाम होता है, टफेस्ट एग्ज़ाम्स में से है जजेस के जो एग्ज़ाम होते हैं, क्योंकि जज की सीट पर किसी ऐसे ही व्यक्ति को नहीं बिठा सकते, आप समझ रहे हैं ना, ठीक है। अब देखिए जैसे अब ये पीएससी का ही मामला ले लीजिए कि 1987 में दंगे हुए, अब क्या सिचुएशन बनी होगी, मैं आपको स्टोरी भी बता रहा हूं कि उस दौरान में कर्फ्यू की सिचुएशन भी थी, क्योंकि 1986 में बाबरी मस्जिद के घटनाएं घटी, तो उस दौरान में वहां पर आ, पुलिस जो है वो फ्लैग मार्च कर रही थी, ठीक है, ऐसी सिचुएशन बन रही थी कि वहां पर पुलिस ने आ, मतलब शांति व्यवस्था बनाए रखनी थी। अब कुछ लोग वहां पर बैठ करके चाहे वो प्रेयर कर रहे हैं चाहे कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, तो जब आदेश बाहर निकलने के नहीं है तो आप बाहर क्यों आए, ठीक है, तो उनको लगा होगा शायद कि ये दंगा भड़काने के लिए आए हैं, ठीक है ना, तो उन्होंने भी देख करके, तो इसीलिए शायद कई बार ये भी हो जाता है, कई बार ऐसी परिस्थितियां बन जाती हैं कि जजमेंट भी कैसे दें, क्योंकि फैक्ट साफ नहीं आ रहा है, सामने क्लियर बात नहीं आ रही है, ठीक है, एविडेंसेस सामने क्लियर नहीं आ रहे हैं, कई बार ऐसी परिस्थितियां भी बन जाती हैं। एनीवेज खैर हम तो इस आ, हम इस आ, बात का निष्कर्ष तो अभी नहीं निकाल सकते यहीं से बैठे बैठे, ठीक है, क्या सिचुएशन है क्या नहीं है, हमें तो सिर्फ आ, अपने फ़िलहाल पढ़ना है और पढ़ करके खुद कोशिश करने कि हम भी अच्छे पदों पर जाएं और हम पढ़ करके इस लायक बने कि हम भी जजेस बन जाए, बन पाएँ और जजेस की कमी ही ना रहे इंडिया के अंदर। हम इस लेवल पर पहुँचे, अपने देश को इस लेवल तक ले जाएँ, ठीक है। इस बात पर नहीं पहुँचते हुए, क्योंकि अभी हम इस, हम इस, उसमें नहीं है कि हम इस पर कोई फैसला सुना पाएँ। वो जजेस हमसे बड़े हैं और ज़्यादा बुद्धिमान हैं, वो फैसला उनका है कि उन्होंने क्या फैसला देना है, ठीक है। However in spite of this there is no denying that the judiciary has played a crucial role in democratic India, ठीक है, serving as a check on the powers of the executives and legislature as well as in protecting the fundamental rights of citizens. यानी कि यहाँ पर बताने की कोशिश करता है आगे कि चलिए कोई बात नहीं, जो कई बार गलतियाँ भी होती हैं, जजमेंट में भी गलतियाँ होती हैं, बाकी आगे बोलता है कि न्यायपालिका का फिर भी एक बहुत महत्वपूर्ण रोल है, ठीक है। सभी फैसलों को तो एक तराजू में नहीं तोला जा सकता, बहुत से ऐसे भी फैसले आए होंगे जिसमें हम कह सकते हैं कि न्यायपालिका ने बहुत ही अच्छा उदाहरण पेश किया, ठीक है। और हमारी कार्यपालिका और विधायिका, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूटिव, कार्यपालिका और विधायिका पर भी अंकुश कसा है ताकि लोगों के फंडामेंटल राइट्स बचे रहें, ठीक है। अगर हम अपनी विधायिका और यानी कि पॉलिटिशियंस, जो कि पॉलिटिशियंस हम चुन के भेजते हैं, अगर इन पे अंकुश नहीं लगेगा तो, तो, तो लोगों के फंडामेंटल राइट्स बच ही नहीं पाएँगे, मूलभूत अधिकार बच ही नहीं पाएँगे, ठीक है। The members of the constituent assembly had quite correctly लिखा है कि invention a system of courts with an independent judiciary as a key feature of our democracy. कह रहा है कि हमारे देश में जो संविधान जब लिखा गया तो जो संविधान असेंबली के जो सदस्य थे उन्होंने Judiciary को देके, इंडिपेंडेंट Judiciary को देके भारत में एक, ठीक है, एक अच्छा डेमोक्रेटिक कंट्री बनाने की भारत को कोशिश करी है, ठीक है। अच्छा, आ, हम जो है डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, ठीक है, यानी सभी व्यक्तियों का आ, स्वागत है और सभी लोगों के वजह से ही देश चलता है। तो ये बताने की यहाँ पर कोशिश की गई है। लेसन यहाँ पर अब ख़त्म हो रहा है स्टूडेंट्स। उससे पहले कि आ, मैं वीडियो को एंड करूँ, आप लोगों को मैं कुछ वर्ड्स दे रहा हूँ। इन वर्ड्स के मीनिंग्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएंगे। वर्ड है number one eviction, E V I C T I O N, eviction. Eviction का मीनिंग आपने मुझे बताना है। उसके बाद दूसरा वर्ड है pavement, P A V E M E N T, pavement. और तीसरा वर्ड है vicinity, V I C I N I T Y, vicinity. ये तीनों वर्ड्स की मीनिंग आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख के बताएंगे। स्टूडेंट्स, मैं अ, सब चीज़ें नोट डाउन कर लेता हूँ। जो स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख रहे हैं, मेरे पास सारा डाटा आ जाता है। तो जो पढ़ रहे हैं बच्चे वो रेगुलरली पढ़ते रहें और वीडियोस को रेगुलरली देखते रहें, ठीक है। Keep watching and keep learning. Thank you very much.